क्या आप anxiety, depression, stress, overthinking या relationship issues का सामना कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी नींद उड़ गई है, आप ठकावट महसूस करते हैं और हर वक्त बेचैन, tense या चिड़-चिड़े रहते हैं यहां तक कि आपकी personal और professional life भी इससे affect हो रही है फिक्र मत करिए, यह सब mental health issues के science and symptoms हो सकते हैं Hello everyone, मेरा नाम Dr. Sayyad M. Quadri है और मैं एक US Board Certified Psychiatrist हूँ मैं पिछले 20 सालों से इस field में काम कर रहा हूँ और मैंने काफी लोगों को mental health issues से निकलने में मदद की है मैं आपको guide करूँगा कि कैसे आप अपने thoughts को rewire या program कर सकते हैं कैसे overthinking को रोका जा सकता है और कैसे negative thoughts को positive में बदला जा सकता है मैं इन problems के root causes समझाऊँगा और proven natural तरीके दिखाऊँगा जो आपको ठीक होने में मदद करेंगे आप अपने self beliefs के जरीए इन्हें कैसे overcome कर सकते हैं यह भी मैं बताऊँगा यह सब scientific studies पर आधारित होगा जो आपकी mental health को बेहतर बनाने में मदद करेंगे अगर आप अपनी mental health को समझना चाहते हैं और कैसे इसको maintain करना है यह सीखना चाहते हैं तो यह video आपके लिए है चैनल को subscribe करें ताकि valuable tips and treatment को miss न करें आईए समझते हैं mental health क्या है और इसकी importance क्या है mental health आपके दिमाग और दिल की वह state है जो आपके सोचने, समझने और हर चीज़ को handle करने का तरीका तै करती है आपकी जिन्दगी के हर चोटे या बड़े फैसले mental health पर depend करते हैं जैसे जैसे आपकी mental health strong होती है वैसे वैसे आप challenges को आसानी से handle कर पाते हैं जैसे हमारी body में बिमारियां खाने, पीने, सोने और काम के pressure से होती हैं वैसे ही दिमाग पर ज्यादा बोज या सही diet न मिलने पर mental health problems शुरू हो जाती हैं negative thoughts का stress जैसे पढ़ाई, family issues, relationships या financial tensions, anxiety और depression को जन्म देते हैं जो कभी suicidal thoughts तक ले जा सकते हैं mental health खराब होने पर physical health भी असर में आ जाती है क्योंकि दिमाग शरीर का main controller है और गलत signals पूरे शरीर को बिगाड़ने लगते हैं सोचिए, आपके पास एक priceless car है अगर इसकी time to time service और maintenance नहीं करेंगे तो जरूर कुछ न कुछ खराबी आएगी और एक दिन यह car आपको रास्ते में छोड़ देगी लेकिन अगर regular maintenance और check-up करते रहेंगे तो यह smoothly चलेगी छोटी खराबी को ठीक करते ही बड़े खर्चे से बच सकते हैं बिलकुल वैसे ही आपका दिमाग भी दुनिया की सबसे advanced machine है अगर आप अपनी mental health का खयाल नहीं रखेंगे तो यह चोटी problems जैसे stress और anxiety बड़े mental health issues में बदल सकती हैं जो life end तक ले जा सकती है अगर brain का ध्यान नहीं रखा तो physical health भी खराब हो जाएगी इसलिए वक्त से पहले अपना और अपनी family का खयाल रखें आईए आपको example का conclusion बताते हैं mental health को maintain करना car की maintenance जैसा है अपने diet, routine और work life balance का ध्यान रखना जरूरी है mentally strong रहने से बड़े challenges भी आसानी से handle किये जा सकते हैं आईए आपको थोड़ा treatment और tips के बारे में बताते हैं जो मेरे videos में आपको हर तरह के treatment और tips मिलेंगे natural treatments जैसे exercise, mindfulness और healthy diet lifestyle changes और therapy जैसे CBT, advanced treatments जैसे TMS और ECT साथ ही हमारे channel पर आपको 45 list of anxiety treatments और 101 tips for stress management के videos भी मिलेंगे जो आपकी mental health को improve करने में मदद करेंगे ताकि आप एक balanced और healthy life जी सकें आपको इस channel पर 300 से ज्यादा videos Hindi और English दोनों भाशा में 2D और 3D animated videos मिलेंगे जैसे depression, anxiety, stress, overthinking, bipolar disorder, panic disorder, generalized anxiety disorder, GAD और भी बहुत सारे अगर आपको mental health improve करनी है तो channel को जरूर subscribe करें और अपने family और friends के साथ share करें आईए आपको एक जलक आपके brain के advanced system और उसके nerve system और उसके साथ कैसे second system brain के साथ जुड़े हैं दिखाते हैं अगर एक-एक part को explain करूँ तो ये वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो चलिए एक नजर डालते हैं 1. Brain system दिमाग आपके शरीर का control center है यह सोचने, फैसले लेने और शरीर को signals देने का काम करता है ब्रेन के अलग parts, memory, emotions और movement को control करते हैं 2. Nervous system दिमाग से signals लेकर body के हर part तक पहुँचाता है इससे movements, reflexes और reactions को manage किया जाता है ताकि आपका हर action properly coordinated हो 3. Digestive system Digestive system खाने को energy में बदलता है और mental health से जुड़ा होता है अगर digestion ठीक नहीं होता, तो mood swings और fatigue जैसे mental health issues हो सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो like, comment और share जरूर करें bell icon दबाना न भूले, ताकि नए वीडियो की notification तुरंत मिल सकें याद रखें, mental health एक journey है और हम इस journey में आपके साथ हैं